तो आज हम अपने पेड के जो है हमने जो च्छत में टैरेस गार्डनिंग करी थी उसमें धेड़ सारे बैगन और सिम्लाइमिर्च लगे हुए हमारे तो उनके आज हम हर्वेस्टिंग कर रहे है तो देख सकते हैं आप काफी बढ़िया पेड हो रहा है तो पोधे हमने गमले म लगा रखे हैं तो चार-पाँच बैगन हो रहे हैं उनके हर्वेस्टिंग करते हैं आज और धेड सारे लग रहे हैं इसके अंदर बैगन अभी तो यह देख सकते हैं आप तो ऐसी आप लोग भी अपनी छत में टैरेस गार्डनिंग कर सकते हैं और धेड सारी और गिनिक कि अगे हैं हां मांके बैगन हमारे च्टे हो रहे हैं तो नीज साना उगान ने तोड़ दी की तो अनुझी तो आपको आप चलते हैं तो चलते हैं संभ्य मिर्च का पेड और Minus का दो तो मेरी माँ इसके हर्वेस्टिंग कर रही है तो इसका साइज देखिया आप इसके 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 नहीं है तो देख सकते हैं आप फ्रेस ताजी औरगनिक सब्जियां मैं आप लोगों को मोटिवेट कर सकूं और जो भी मैं नौलेज्ट तया हम पाइन आप लोग को पहले खुद करता हूं फिर आपलोग को बताता हूं तो देख सकते हैं आप पूरे सिम्लामेड़ से लगे हुए इसके अंदर और पूरा पेड़ भर रखाया सिम्लामेड़ से तो यह देख सकते हैं आप काफी खुसी हुरी इसको देखके तो आप भी अपने घर के आसवा ऐसी धेड़ सारी साग सब्सक्राइब हो गाएं अपने च्छत पर तो काफी अच्छा लगता है अपनी सब्सक्राइब को हार्वेस्ट करके काफी सुकून मिलता है काफी अच्छा लगता है दिल को और इंसान मेंटली जो है वो हेल्दी रहता है तो यह देख सकते हैं आप हमारे एक सब्जी रेडी हो चुकी है फाइनली तो हमारे सब्जी आपको कैसे लगरी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और वीडियो को शेयर ज़रूर करना तांकि लोग मोटिवेट हों आपका एक लोग को मोटिवेट कर सकता टैर्स गादनिंग करने के लिए हैं तो डेखी सारी टैर्स गादनिंग करी और फ्रेश फ्रेश ऐसी और इससी और्गनिक सब्जीया Filip खत्रें ऐसे देख सते हैं आप कितने हो रहे हैं यह किसी बढ़िया हो रहे हैं इनका साइज आप सिंब्ला